हाय एवरीवन, आप लोगों को बहुत कन्फ्यूजन रहता है कि प्लांट में जो है कुछ फ्लावर है जो बाइसेक्सुअल फ्लावर है, जैसे कि HIBISCUS, जिसको गांव की भाषा में हम लोग गुड़हल कहते हैं या अड़हुल फूल कहते हैं, ठीक ना। तो कन्फ्यूजन को दूर करते हैं, ये बाइसेक्सुअल फ्लावर है, सच में है। बहुत सारे यूनिसेक्सुअल फ्लावर भी होते हैं। और हम लोग जानते हैं कि प्लांट का sexual reproductive organs, sexual reproductive organs जो होते हैं वो क्या होते हैं आपका फ्लावर। तो यहाँ पर आप लोगों को कन्फ्यूजन जो रहता है सिंपल, तो हमने आपको एक सिंपल डायग्राम पहले बना देता हूँ इसके सामने, इसके बाद आप इसको समझ करके मैं एक चीज़ जो है आपके सामने रखूँगा जिसका नाम है आपका गुड़हल, ठीक है, फूल। इसके बाद वन बाय वन उसका स्ट्रक्चर देखेंगे ताकि कभी भी आपको दिमाग में ये चीज़ बैठ जाए। जैसे पहली बात तो ये डंठल जो होता है, जिसको फ्लावर का डंठल को हम लोग पेडिसेल कहते हैं, हिंदी में भी अगर आप पेडिसेल बोलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ऐसे फूल का डंठल बोलने से ज़्यादा फ़ायदा है नहीं, ठीक है। इसके बाद इसके ऊपर जो होता है पुष्प का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर व्यवस्थित रहता है, जिसको हम लोग थैलेमस कहते हैं। क्या कहते हैं? थैलेमस। हिंदी में अगर बोलें तो इसको हम पुष्पासन कहते हैं। नाम से देखिए कितना स्पष्ट है कि पुष्प का आसन है, ये पुष्प का आसन है। इसके बाद आपको मैं बता दूं कि इसके जस्ट बगल में आपको ये पांच चारों बगल से दबाए हुए रहता है, जिसको हम लोग कैलिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? कैलिक्स। तो ये आपका हो गया कैलिक्स। और कैलिक्स जो है, जिसको आप लोग कहते हैं बाह्य दल पुंज, हिंदी में, हिंदी में आप बाह्य दल पुंज कहते हैं, ठीक है। अब आ जाइए, इतना आसान है। इसके बाद आप अगर देखोगे तो जस्ट इसमें आपका एकदम सटा हुआ इसके आपका ऐसे करके स्ट्रक्चर होता है, जिसको आप कहते हो कि ये पेटल है। आप क्या कहते हो इसको? पेटल, यानी कि इसको बोलते हैं आप कोरोला, रंगीन पार्ट, इसको कहते हैं कोरोला, इसको दलपुंज बोल, दलपुंज बोला जाता है। और सबका यूनिट है, जैसे यहाँ एक दो तीन पांखुड़ी बताए हैं स्पष्ट, दो इधर से भी होगा तो पांच पांखुड़ी होगा। इसका यूनिट जो इकाई होता है इसका नाम है आपका पेटल। और इसका जो इकाई है आपका एक दो यहाँ पर यूनिट दिया है हमने, इसका जो इकाई है सिंपल ये होता है सेपल, सबका यूनिट होता है, ठीक है। और इसकी मैं बात करूं तो यहाँ पर एक जो है इसी के अंदर धसा हुआ आपका पार्ट होता है जो कि आपको दिखाई नहीं देगा। ये देखिए ऐसे, ये जो आपका गोल ऐसा दिखता है, ये आपका है थैलेमस, ये सॉरी ये है आपका ओवरी है, और ओवरी है, क्योंकि ये जो आपका ऐसे करके इकाई जो गया है ऊपर, ये आपका ऐसे ब्रांचिंग होता है और ब्रांचिंग इसमें बहुत सारा होते हैं, ऐसे करके ब्रांचिंग होते हैं आपका। और यहाँ पर आपको ब्रांचिंग में क्या देखिएगा, ऊपर में जिसको ये फीमेल पार्ट का ऊपर का हिस्सा होता है, जो आपका ये कहलाता है आपका, ये कहलाता है स्टिग्मा, फीमेल पार्ट का सबसे ऊपर, जिसको कहते हैं वर्तिकाग्र, यही तो है। और ये जो डंठल लंबाई से आपको दिखाई दे रहा है, ये डंठल कुछ नहीं, ये डंठल जो है आपका, ये डंठल जो है आपका स्टाइल कहलाता है, जिसके द्वारा पोलन ट्यूब देखेंगे बाद में कि अंदर जाता है जब आप डीप पढ़ोगे तो। ये आपका क्या है, वर्तिका। अब देखिए ये फीमेल पार्ट था, एक यूनिट है जिसको हम लोग कहते हैं, इस पूरा स्ट्रक्चर जो ये वाला दिखाई, ये पूरा जो लिखा हमने एक दो तीन, इसको कहते हैं आप गाइनोशियम, गाइनोशियम कहते हैं। और गाइनोशियम का एक यूनिट हमने दिखाया है यहाँ से यहाँ तक, जिसको आप कहते हैं क्या, कार्पेल। और इसमें क्या खूबसूरती है कि मेल भी होता है, और जहाँ जानते हो मेल कहाँ होता है आपका, जस्ट ऊपर में होता है। मैं दिखाऊंगा आपको, पहले मैं बता देता हूं ताकि आपको एकदम स्पष्ट दिमाग में बैठे। यहाँ पर, यहाँ पर होता है आपका, यहाँ पर, यहाँ पर आपका इसी के डंठल में लगा हुआ रहेगा आपका जस्ट। तुम बोलोगे सब में ऐसा ही लगा रहता है क्या? ये मेल पार्ट है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, एंड्रोइशियम। क्या बोलते हैं इसको, एंड्रोइशियम। और एंड्रोइशियम का जो यूनिट है जिसको आप हिंदी में कहते हैं, इसको कहते हैं गाइनोशियम को हिंदी में जयांग कहते हैं, और इसका यूनिट कार्पेल का हिंदी होता है स्त्री केसर। और यहाँ पर एंड्रोशियम का जो होता है उसको कहते हैं पुमंग आप हिंदी में। और इसका जो इकाई होता है यूनिट, उसका इकाई होता है आपका क्या, तो इसका होता है स्टामेन, जिसको आप बोलते हैं पुंकेसर। क्या बोलते हैं, पुंकेसर। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारा है, यहाँ तो आपने फीमेल एक देखा था, लेकिन मेल एक दो तीन चार पाँच छः है, यहाँ पर आपको छः है। अब ये जो है यहाँ पर मेल जस्ट होता है, तुम कहोगे मेल यही होता है कि नहीं, इसमें ऐसा हो सकता है किसी और में मेल यहाँ पर से भी होता है, यहाँ पर भी होता है किसी और फ्लावर में, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं। यहाँ पर, यहाँ पर जो है आपका जस्ट मेल के सबसे ऊपरी हिस्सा जो है, जिसको आप कहते हैं क्या, स्टाइल, उसी से जुड़ा होता है। ये होता है एंड्रोइशियम, जिसको कहते हैं पुमंग। पुमंग का एक इकाई, ये वाला एक इकाई को कहते हैं क्या, स्टामेन। और यही फ्लावर है। अब अगर आप देखना चाहते हैं तो हम आपको दिखा देते हैं ये स्ट्रक्चर एकदम सिंपल आपके सामने से देखिए, ये वाला स्ट्रक्चर है।
ये वाला स्ट्रक्चर है और ये वाला आपका डंठल था, यही वाला डंठल जिसको आप कहते हैं पेडिसेल। और आप कहेंगे कंफ्यूज मत होइएगा, ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये वाला, ये वाला स्ट्रक्चर जिसको मैं अगर मैं यहाँ डिनोट कर दूँ, ये वाला, ये वाला, ये कैलिक्स नहीं है, ये आपका कैलिक्स नहीं है, ये है एपी कैलिक्स कहलाता है। ये वाला कैलिक्स है, देखिए ये वाला कैलिक्स है जो यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर दिखाई देता है, ध्यान दीजिएगा, ये वाला, ये एक, एक है, एक है, दो है, तीन है, ये जो हरा वाला है, ठीक है। अब पूरा स्ट्रक्चर इस पर व्यवस्थित है, इसको हम कहते हैं थैलेमस। इसको अगर काटें तो ये वाला है, देख लीजिए इसके अंदर ये वाला स्ट्रक्चर देखिए थैलेमस है, ये वाला, ये वाला स्ट्रक्चर जो है, ये वाला नीचे थैलेमस, ये आपका है, ये वाला स्ट्रक्चर है आपका ओवरी, और ओवरी, ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है, और ये वाला ऊपर की ओर ब्रांच गया है आपका, ठीक है। और आप कहेंगे ये आपका जो है, ये है आपका दलपुंज, ये जो कलर है एक है, देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ये आपका दलपुंज है। और दलपुंज कमिंग, ये जो है दलपुंज है। और सबसे बड़ी बात देखिए, जस्ट ऐसा है, ये पूरा का पूरा यहाँ तक जो ऊपर तक था, ये पूरा का पूरा अगर बात करें तो ये पूरा का पूरा बात आपको करें तो ये ऊपर वाला है स्टिग्मा, जिस पर जो है पोलन ग्रेन आता है, देखिए यहाँ पर। हाँ, इसके बाद आपका जो है नीचे जो है था, ये वाला था आपका स्टाइल, ये वाला आपका है स्टाइल, ठीक है। और ये वाला इसके अंदर जो है आपका देखिए, ये इसके अंदर जो गया था ये था आपका ओवरी, और ओवरी के अंदर भी आपका होता है ओव्यूल, जो मैंने तोड़ दिया। तो ये आपका दूसरा फ्लावर है ये, ताकि आप अच्छी फिर से समझ सकते हैं। ये फ्लावर का जो है आपका, ये फ्लावर का आपका डंठल है, ये आपका एपिकैलिक्स है, ये कैलिक्स है जो हरा टाइप का मैंने बनाया है, ये जिस पर पूरा स्ट्रक्चर रहता है इसको थैलेमस कहते हैं। ये वाला पंखुड़ी को आप, ये वाला पंखुड़ी जो है आपका, ये पंखुड़ी जिसको आप कहते हैं दलपुंज, और इसका एक यूनिट को कहते हैं आप एक ठो, जिसे एक ठो, जैसे ये वाला स्ट्रक्चर मैं बताऊं, ये वाला क्या कहते हैं इसको, पेटल कहते हैं, ठीक है। और यहाँ वाला एक वाला इकाई था जो बाह्य दलपुंज था, जो हरा होता है सामान्यतः, इसको कहते हैं एक ठो कहते हैं सेपल, क्या कहते हैं, सेपल। और बाकी बात ऊपर में जब देखिएगा, यहाँ पर जो सटा हुआ है ऊपर स्टिग्मा के जस्ट बगल में आपको दिखाई देना चाहिए, चूँकि ब्रॉड नहीं है, ये आपको जो हल्का हल्का पीला और लाल टाइप का यहाँ दिख रहा है, एक्चुअली पीला ही होता है, तो ये आपका है एंथर, ये आपका है एंथर, ये वाला बहुत सारा एंथर लगा हुआ है। एक ठो को अगर काट के मैं बात करूं, अगर एक ठो को बात करूं, एक ठो को, तो इसको कहते हैं आप स्टामेन, जो यहाँ पर मैंने लिखा है, ये वाला आपका क्या है, स्टामेन है, एक स्टामेन। स्टामेन के सबसे ऊपरी हिस्से में आपको एंथर, इसी में परागकण होते हैं, इसी में परागकण बनते हैं, जो मेल गैमेटोफाइट है, जिसमें कि मेल गैमेट होते हैं। और जस्ट इसके नीचे, जो मैंने यहाँ बताया ये वाला देखिए, ये आपको दिखाई देगा गोल ऐसा, राउंड ऐसा, देखिए ये राउंड ऐसा जिसको निकाल दिया, ये आपका ओव्यूल है, सॉरी ये आपका ओवरी है, ओवरी मतलब अंडाशय, इसके अंदर ओव्यूल है, ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सेक है जिसको कहते हैं भ्रूण कोश। अब भ्रूण कोश के अंदर आपका जो होता है फीमेल गैमेट होता है, इसलिए एम्ब्रियो सेक को कहते हैं फीमेल गैमेटोफाइट, यानी जिसमें मेल बनता है पोलन ग्रेन, वो है मेल गैमेटोफाइट पोलन ग्रेन, यानी और यहाँ पर जो फीमेल गैमेट जिसमें बनता है इसको कहते हैं एम्ब्रियो सेक, भ्रूण कोश, उसको कहते हैं फीमेल गैमेटोफाइट। मेल गैमेटोफाइट कहाँ बनता है? आपका एंथर में, और फीमेल गैमेटोफाइट जो होता है, सॉरी फीमेल गैमेटोफाइट कहाँ होता है? ओव्यूल के अंदर, जिसमें आप पढ़ेंगे आगे कि इसमें कितने सेल होते हैं, तो इसमें होते हैं आ सात सेल और आठ न्यूक्लियस, जो टिपिकल एंजियोस्पर्म होता है। इसके बाद मुझे लगता है कि नहीं आपको टेंशन होना चाहिए, अगर फिर होगा तो फिर एक बार अपने से जा कर के किसी भी फ्लावर को, जनरली इसी फ्लावर को लीजिए और कोशिश कीजिए कि इस फ्लावर को आप बैठ करके घर में एक बार देखेंगे, क्योंकि हर जगह, सॉरी ये हर जगह अवेलेबल है, आपके इर्द गिर्द हर जगह अवेलेबल है और कर सकते हैं। तो ये बाइसेक्सुअल फ्लावर है और यही आपका रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है प्लांट का, ठीक है, फ्लावर ही होता है। तो इसके बाद देखते हैं, अगर नहीं समझ में आता है तो फिर और कुछ करते हैं, लेकिन उम्मीद है कि आपको समझ में आ जाना चाहिए। ओके, I hope enjoy कीजिएगा आप इसको।